So hey guys welcome back. तो अगेन सर हम वापस आ चुके हैं Minecraft Pocket Edition के एक और नई ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। अभी अगर मैं आपसे पूछूं माइनक्राफ्ट का one of the most important item क्या है, तो डेफिनेटली इसका आंसर है आयरन्स। गेम के स्टार्टिंग में आर्मर्स या वेपन्स बनाने हो या फिर विलेजेस से ट्रेड करना हो, आयरन्स की जरूरत तो हमें सभी जगह पे होती है। अभी इतने सारे आयरन्स अगर हम माइनिंग करके ढूंढने जाएंगे ना तो सच्ची में यार दिमाग खराब हो जाएगा। दूसरी तरफ अगर हम अपने रेगुलर आयरन फार्म्स बनाने जाएंगे ना तो जावा एडिशन वाले फार्म्स तो फिर भी थोड़े इजी होते हैं, बट पॉकेट एडिशन वाले बहुत ज्यादा टफ। तो इसी समस्या को सॉल्व करने के लिए आज हम आपके लिए लेके आ चुके हैं एक नया प्रोडक्ट, I mean नया फार्म, एंड ये होने वाला है अपने Minecraft Pocket Edition का most easy iron farm. So let's go. तो सबसे पहले तो गाइस हमें एक अच्छा सा लोकेशन ढूंढना है एंड फिर यहाँ पे हमें एट ब्लॉक हाइट का टावर बना लेना है। इसके बाद गाइस यहाँ पे हमें एक ब्लॉक प्लेस करना है एंड फिर इस ब्लॉक के दोनों ही साइड्स में हमें दो दो ब्लॉक्स प्लेस कर देने हैं। इसके बाद गाइस इसके सामने से हमें सेवन ब्लॉक्स प्लेस करने हैं एंड फिर यहाँ पे हमें एक प्लेटफॉर्म बना लेना है। तो ये अपना फाइव बाई एट का प्लेटफॉर्म होने वाला है। प्लेटफॉर्म बनने के बाद गाइस हमें चाहिए होंगे कुछ बेड्स। तो यहाँ पे गाइस हमें टोटल 20 बेड्स प्लेस करने हैं। इसके बाद यार हमें आ जाना है इस कॉर्नर पे एंड यहाँ पे हमें तीन ग्लास ब्लॉक्स प्लेस करने हैं। फिर इसके सामने से हमें सिक्स ग्लास ब्लॉक्स प्लेस करने हैं एंड यहाँ से हमें एट ब्लॉक्स प्लेस करने हैं। इसके बाद यार हमें इन सभी बेड्स को कुछ इस तरह से ग्लास ब्लॉक्स से कवर कर देना है। तो ये गाइस अपना विलेजेस प्लेटफॉर्म बन चुका है। अब यार हमें इस प्लेटफॉर्म के चारों तरफ से दो ब्लॉक हाइट का वॉल बना लेना है। इसके बाद गाइस हमें बनाना है इस फार्म का कलेक्शन सिस्टम। काफी सिंपल सा कलेक्शन सिस्टम है। इसके लिए हमें चाहिए एक चेस्ट एंड तीन हॉपर्स। तो इस कॉर्नर पे हमें चेस्ट प्लेस करना है। फिर हमें क्राउच होकर चेस्ट के दोनों साइड में दो हॉपर्स प्लेस करने हैं एंड एक हॉपर हमें इस हॉपर के साथ कनेक्ट कर देना है। तो ये भाई अपने इस फार्म का सिंपल सा कलेक्शन सिस्टम है। इसके बाद गाइस हमें बनाना है किलिंग चैम्बर। तो इसके लिए इस हॉपर के साइड से हमें तीन ब्लॉक्स प्लेस करने हैं एंड फिर इस वाले हॉपर के साइड से भी हमें तीन ब्लॉक्स प्लेस करने हैं। अभी यार हमें दोनों ही कॉर्नर्स को कनेक्ट कर देना है एंड फिर इसको बीच में से फिल कर लेना है। तो ये गाइस अपना एक छोटा सा फाइव बाई फाइव का प्लेटफॉर्म बन चुका है। अभी इसी प्लेटफॉर्म पे अपने गोलेम स्पॉन होने वाले हैं। तो ये गोलेम्स यहाँ से भाग ना जाए तो इसके लिए हमें इस प्लेटफॉर्म के चारों तरफ से थ्री ब्लॉक साइड का वॉल बना लेना है। बाय the way अभी एक इंपॉर्टेंट बात, जैसे कि आपको पता होगा हमारा एक छोटा सा डिस्कॉर्ड सर्वर है एंड वहां पे आप ही की तरह 9000 प्लस गेमर्स ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं। वहां पे हम गेम्स खेलते हैं, बातें बातें होती है। तो अगर आपने अभी तक हमारे डिस्कॉर्ड सर्वर को ज्वाइन नहीं किया है तो कृपया ज्वाइन कर ले, link is in the description. Wall बनने के बाद गाइस हमें चाहिए चार signs, lava bucket and water. तो यहाँ पे हमें एक साइन प्लेस करना है, फिर दो ब्लॉक्स छोड़ के एक साइन हमें यहाँ पे प्लेस करना है एंड फिर बाकी के दो साइंस हमें यहाँ पे प्लेस कर देने हैं। इसके बाद गाइस हमें चाहिए लावा बकेट। तो लावा हमें कुछ इस तरह से प्लेस कर देना है। फाइनली एक बकेट वाटर हमें इस कॉर्नर पे प्लेस कर देना है। इससे यहाँ पे जितने भी आयरन गोलेम स्पॉन होंगे वो सीधा लावा के टच में आ जाएंगे। तो ये गाइस अपने फार्म का किलिंग चैम्बर भी हो चुका है रेडी।
अभी गाइस हमें चाहिए कुछ लैडर्स, तो यहाँ से हमें लैडर्स प्लेस कर देने हैं ताकि बाद में हम इस चेस्ट को इजीली एक्सेस कर सके। वैसे यहाँ पे हमने एक ब्लॉक एक्स्ट्रा प्लेस कर दिया था, तो यहाँ से हमें इस ब्लॉक को हटा के स्लैब प्लेस करना है। अभी फाइनली हमें इस फार्म पे विलेजर्स लाने हैं, तो इसके लिए गाइस यहाँ पे हमें कुछ इस तरह से rails and mine cart place कर देना है। एंड अभी जैसे हम लोग इस विलेजर को पुश करेंगे ये सीधा अपने फार्म पे चला जाएगा। अभी ऐसा भी हो सकता है कि आपका विलेजर फार्म से कुछ ज्यादा ही दूर है, तो ज्यादा दूर तक रेल प्लेस करना तो पॉसिबल नहीं है। तो इसके लिए गाइस आप यूज कर सकते हो बोट एंड रोप का। तो बेसिकली आपको विलेजर को बोट में बिठाना है एंड फिर उस बोट को रोप से खींच के फार्म के करीब लेके आना है। अभी इस फार्म पे हमें बस दो ही विलेजर्स लाना है एंड ध्यान रखना इन विलेजर्स के साथ हमने पहले कभी भी ट्रेड ना किया हो। तो फार्म पे ऐसे दो विलेजर्स लाने के बाद हमें इन विलेजर्स को काफी सारे ब्रेड्स देने हैं जिससे कि ये विलेजर्स ब्रीड करेंगे एंड ऐसे हमें टोटल ट्वेंटी विलेजर्स चाहिए। एक और इंपॉर्टेंट चीज, इन ट्वेंटी विलेजर्स में कोई भी ऐसा ग्रीन कलर का विलेजर यानी कि नीट वीट नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल ही बेकार विलेजर होते हैं। ये ना ही कोई जॉब लेंगे एंड ना ही आयरन गोलेम स्पॉन करते हैं। ट्वेंटी विलेजर्स हो जाने के बाद गाइस अभी हमें इन सभी विलेजर्स को जॉब देना है। जॉब देने के लिए आप कोई भी वर्क स्टेशन यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर हमें वर्क स्टेशन प्लेस करना है एंड फिर हमें थोड़ा सा वेट करना है जब तक इस वर्क स्टेशन के ऊपर ग्रीन पार्टिकल्स नहीं आ जाते हैं। ग्रीन पार्टिकल्स आने का मतलब है कोई ना कोई विलेजर इस वर्क स्टेशन से अटैच हो चुका है। तो 20 वर्क स्टेशन प्लेस करती गई। यहाँ पे अपना पहला आयरन गोलेम स्पॉन भी हो चुका है। अभी अगर हम इस फार्म को इसी तरह से छोड़ देंगे तो आयरन गोलेम्स किलिंग चैम्बर की बजाय इन्हीं वर्क स्टेशन के ऊपर स्पॉन होंगे। तो हमें इन सभी वर्क स्टेशन के ऊपर स्लैब प्लेस कर देना है एंड स्लैब्स हमें विलेजर्स के ऊपर भी प्लेस कर देना है ताकि थंडरस्टॉर्म की वजह से कोई भी विलेजर किल ना हो जाए। तो फाइनली गाइस अभी अपना फार्म ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। लास्टली गाइस हमें इन बेड्स के नीचे वाले ब्लॉक्स को भी तोड़ देने हैं एंड इन ब्लॉक्स को हमें काफी संभल के तोड़ना है। ब्लॉक्स तोड़ते वक्त अगर गलती से एक भी बेड टूट जाता है तो हमें पहले से इन सभी बेड एंड वर्क स्टेशन को प्लेस करने होंगे, तो इसके लिए भाई काफी संभल के। तो अभी यार अपना आयरन फार्म हो चुका है रेडी। लेट्स सी कि ये सही से वर्क कर रहा है कि नहीं। तो चलो यार यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं। तो फाइनली गाइस यहाँ पे एक और आयरन गोलम स्पॉन हो चुका है, यानी कि अपना आयरन फार्म बिल्कुल ही सही तरह से वर्क कर रहा है। सो लेट्स सी कि अपने चेस्ट में कितने आयरन इनगट्स कलेक्ट हुए हैं। मिनट्स हुए हैं एंड ऑलरेडी अपने चेस्ट में सेवन आयरन इनगट्स कलेक्ट हो चुके हैं। तो आई होप कि गाइस आप सभी को आज के वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो से अगर थोड़ा भी हेल्प मिले तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। डेफिनेटली इस फार्म को अपने सर्वाइवल वर्ल्ड में एक बार जरूर से ट्राई करना एंड मुझे कमेंट्स में बताओ आपको ये आयरन फार्म कैसा लगा। चैनल के ऊपर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दो इसी तरह के गेमिंग रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए। मैं आप सभी से मिलूंगा कल एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टे सेफ, गुड बाय।